नमस्कार, आप देख रहे हैं C M N news, मैं हूं आपके साथ कनिका। सबसे पहले बात करते हैं यूपी के मुरादाबाद की, जहां पर उस वक्त बड़ा हादसा हो गया जब ट्रक ने बाइक को जोरदार टक्कर मार दी। इस हादसे में बाइक सवार युवक गंभीर रूप से घायल हो गया। वहीं हादसे की जानकारी लगते ही पुलिस भी मौके पर आई और मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी। मध्य प्रदेश के जबलपुर की बात करते हैं, जहां पर लेडी एल्गिन अस्पताल से एक नवजात बच्चा चोरी हो गया। फिलहाल पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है और जांच शुरू कर दी है।
लगभग ये दो बजे की बात है, पुलिस को सूचना प्राप्त हुई है कि एलिंग हॉस्पिटल में वार्ड नंबर दो में सुलोचना डहरिया नाम की महिला थी जो आज डिलीवरी के लिए भर्ती हुई थी। उसकी डिलीवरी साढ़े ग्यारह बजे के आसपास हुई है और दो बजे कोई एक अज्ञात महिला आई है जो एक सफ़ेद साड़ी पहनी हुई है, वो उसके बच्चे को उठा के ले गई। वो थोड़ा बाहर घूमने गई थी तो इसी समय एक घटना घटित हुई है। जो भी हॉस्पिटल में स्टाफ है उनसे पूछताछ की जा रही है, सी सी टी वी कैमरे चेक की जा रहे हैं, रेलवे स्टेशन, बस स्टैंड में तलाश की जा रही है और पुलिस पार्टियां सभी स्तर पर लगी हुई हैं और तलाश कर रही हैं।
अस्पताल के तो सी सी टी वी कैमरे बंद थे जैसा कि प्रबंधन बता रहा है, तो फिर अब ऐसे में पुलिस को दिक्कत नहीं होगी?
अस्पताल के प्रबंधन द्वारा बताया गया है कि जो कैमरा वार्ड नंबर दो के आसपास लगे हैं वो बंद हैं। उसको हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि अन्य कैमरे में भी जो अगर किसी तरह कोई फुटेज आती है तो उसको तलाशने का प्रयास कर रहे हैं।
क्या घटना हुई है?
सर मेरा बच्चा चोरी हो गया, <clears throat> दो के बाद हुआ है। आज ही उसको भर्ती किया था आठ बजे करीब, साढ़े ग्यारह बजे करीब डिलीवरी हुई।
कहाँ के रहने
कैसे चोरी हुई?
खटिया घाट के रहने वाले हैं।
कैसे चोरी हुआ जानकारी मिली?
जानकारी तो ये मिली कोई एक लेडीज आई रही तो वो अंदर गई रही, वहाँ से घूम के आई है। आने के बाद हम बच्चे को छुई है उसने, बोले थोड़ा सा खिला लेने दो मेरे को।
यहाँ देखो सामने,
फिर इसके बाद उसने वहीं
सामने देखो।
वहीं फिर उसको सुला दी, फिर वो बाहर निकली है। फिर इसके बाद में जो साथ में बाई थी मोहल्ले की हमारे, तो फिर इन्होंने बोला कि थोड़ा चाय लेके आ मेरे को, मतलब अजीब टाइप का चक्कर टाइप के आ रहे हैं, ऐसे बोला। तो वो चाय लेने चली गई। <clears throat> वो लेडीज़ जिसने उठाई थी वो यहाँ गेट में खड़ी थी बाहर, फिर थोड़ा सा बाहर निकली है तो यहाँ थोड़ा देर खड़ी रही है। उसके बाद में उसने बच्चे को उठा के वो सीधी भाग ली है उस औरत ने। इसके बाद इन्होंने देखी मेरा बच्चा कहाँ गया, तो पीछे से चिल्लाते गए हैं, तब फिर दौड़े हैं, वो पता भी नहीं चला कहाँ से निकल गई वो लेडीज़। <clears throat> Gate में जाकर पता किए तो वो बोले कि हमने तो नहीं देख पाए, जो मैडम जो है शायद कोई गई है तो वो इतना सब पेपर वेपर कुछ दिखा के गई है वहाँ से, जैसे लेडीज़ ने ले गई है। अब पता नहीं कौन है कौन नहीं है, अपन को इतना नहीं।
किसकी लापरवाही मानते हैं आप?
अब लापरवाही तो हम मेन गेट की मानेंगे, पहली चीज़। दूसरी बात, यहाँ के कैमरे बंद हैं, तो हम किसकी और लापरवाही मानेंगे, आप ही बताइए।
वो महिला,
अच्छा, वो काफ़ी देर से महिला आपकी पत्नी के पास बैठी थी, तो क्या पत्नी आपकी पहचानती है उनको?
पत्नी नहीं पहचानती उसको, ना वो इनको पहचानती।
उसने कहा कि आपने आपके पति ने भेजा है, तो आपको फ़ोन किया था पत्नी ने?
नहीं, ऐसा नहीं बोला उसने कि आपके पति ने भेजा है, ना इन्होंने मेरे को बोला, ये बताया, ऐसा कुछ नहीं।
आपका नाम बता दीजिए।
क्या नाम है?
मेरा नाम राधे श्याम है।
आपके कितने बच्चे?
दो लड़की हैं, वो तीसरा नंबर है लड़का,
क्या करते हैं आप?
काम करता हूँ।
आज ढाई बजे करीब एक बच्चा वार्ड नंबर दो से चोरी हुआ। पेशेंट आज सुबह एडमिट हुई थी नौ बजे करीब और सवा ग्यारह बजे उसको डिलीवरी हुई थी। उसके साथ में उसकी एक रिलेटिव थी और एक कोई और लेडी भी उसके पलंग पे बैठी हुई थी। जब बच्चा चोरी हुआ तो मरीज़ ने बताया कि उसके साथ वाली लेडी थी वो चाय लेने गई थी और वो खुद बाहर आ गई थी। और फिर जब वार्ड में वो वापस आई, अकेले बच्चा अकेले था, वार्ड में वापस आई तो उसकी बाजू वाली ने बताया कि जो तुम्हारे साथ में दूसरी लेडी बैठी थी पलंग पे वो बच्चे को लेके चली गई।
तो उस महिला की परिचित की थी क्या?
नहीं, ये नहीं बताया उसने। बोला कि जो उसने पूछा, मैंने उसको पूछा कि तुम्हारी परिचित थी, तो बोली कि नहीं, उसने मैंने उससे पूछा था कि बैठी थी तुम्हारे बाजू में बहुत देर तक बैठी थी, तो तुमने क्या पूछा उसको? तो उसने बोला कि हाँ मेरे पति ने भेजा, उसके पति ने, मतलब मरीज के पति ने उसको वहाँ भेजा है, ऐसा उस मरीज ने बताया।
क्या नाम है महिला का, कहाँ रहती थी, कहाँ रहती है?
सुलोचना, एड्रेस देख के बताती हूँ।
मैडम, सी सी टी वी कैमरे में जानकारी आ रही कि कैद हुए हैं।
सी सी टी वी कैमरा हमारा बंद था कल से। आ, कुछ काम चल रहा था यहाँ पर। आ, एक टैबलेट नया लॉन्च किया गया है, उसके लिए हम लोग यहीं बैठ के सब डॉक्टर्स डिस्कस कर रहे थे और वो डिस्चार्ज हुआ, टैब जो डिस्चार्ज हुआ तो उसको उस प्लग से लगाने की जब कोशिश की तो हो सकता है उसी बीच में वो कैमरा बंद हुआ हो, क्योंकि वो जो कैमरा बंद हुआ उस समय हम लोग सब लोग चार पांच डॉक्टर यहीं चैम्बर में बैठ के एनालिसिस कर रहे थे पिछले दिन के मरीजों की।
चूँकि मैडम सुरक्षा के लिए और इलाज के लिए अस्पताल का बड़ा नाम है, कितनी बड़ी लापरवाही मानते हैं इसे प्रबंधन के लिए?
बहुत बड़ी लापरवाही है, क्या कर सकते हैं।
मैडम, स्टाफ में जो ड्यूटी पे थी नर्स वगैरह, उनके खिलाफ कोई एक्शन लिया जा रहा है क्या?
हाँ, नहीं, इलेक्शन खिलाफ एक्शन ही, नर्स थी वहाँ दोपहर के टाइम पे एक ही नर्स होती है, दो वार्ड को देखती है, और जो नर्स थी वो दूसरे वार्ड में थी और जब तक वो इस वार्ड में पहुंची उतने बीच में ही घटना हो गई।
सुरक्षाकर्मी भी आपके यहाँ पर लगे हुए हैं, तो जब भी कोई बच्चा वगैरह लेके बाहर जाता है तो क्या उसको मतलब वो लोग कोई पूछताछ नहीं करते या कोई स्थिति ऐसी
सुरक्षाकर्मी हमारे दो सुरक्षाकर्मी गेट पे थे, वो दोनों सुरक्षाकर्मी महिलाएं थीं। उनसे जब पूछा गया तो उसने बोला कि मैंने नहीं देखा कि कौन लेके निकला यहाँ से, उसका कहना ये है।
मतलब लापरवाही प्रबंधन की भी मानी जाएगी।
हाँ, बोल सकते हैं आप।
नहीं? लेकिन इतनी बड़ी बात।
एक और सरकार शिक्षा के अधिकार के तहत सभी वर्ग को बेहतर शिक्षा प्रदान करवाने का दावा करती है, तो वहीं कुछ निजी स्कूल नए नए हथकंडे अपनाकर गरीब बच्चों से उनका अधिकार छीन रहे हैं। मामला जबलपुर का है, जहां रॉयल सीनियर सेकेंडरी स्कूल से बी पी एल कार्ड के तहत पढ़ रहे गरीब बच्चों को स्कूल से निकाला जा रहा है।
हम लोग आज जन सुनवाई में आए थे।
मगर चूंकि आज कलेक्ट्रेट में पता चला कि आचार संहिता लगी है तो उसके कारण आज जन सुनवाई नहीं हो रही है आगामी एक महीना तक। हम लोग क्या है, अपने बच्चों को बी पी एल कार्ड के जरिए स्कूलों में पढ़ा रहे थे, तो स्कूलों वालों ने नए आदेश लगा दिया है कि आपका बच्चा अब हमारे स्कूल में नहीं पढ़ेगा, क्योंकि उन्होंने फ्रेंचाइजी ली है कोई विदेश की company, Singapore.
कौन से स्कूल का मामला है ये?
Royal senior secondary school Garha Jabalpur, Sanjeev Nagar.
अच्छा,
Varsha Chauhan है और आर एस चौहान है डायरेक्टर। वो बोल रहे वो बोल रहे कल मैं गया था रिजल्ट लेने, तो उन्होंने बोला कि रिजल्ट के साथ अपन बच्चे की आप टी सी लेके जाइए, क्योंकि हम लोग अब आर I T के तहत नहीं पढ़ाएंगे।
हाँ, क्या बोल रहे हो? हम्म।
हम लोगों ने B R C D O को लिख के दे दिया है कि हम लोगों ने सिंगापुर की कंपनी ली है फ्रेंचाइजी, तो उसमें बच्चों को बी पी एल के कार्ड वाले बच्चों को नहीं पढ़ाया जाएगा। कृपया अगर आपके बच्चों का नाम काट दिया और आप अपने बच्चों को अगर पढ़ाना चाहते हैं तो चौंतीस हज़ार साल की जो फीस लगती है वो आपको देना पड़ेगी, नहीं तो आपको कोई बाहर का स्कूल देखना पड़ेगा।
मतलब ये स्कूल की गुंडागर्दी है, स्कूल की गुंडागर्दी है।
जी जी, स्कूल की मनमानी गुंडागर्दी है।
हाँ, मनमानी गुंडागर्दी चल रहा है।
और बी आर बोल रहा है कि B R C B R C में हम लोग गए तो बी आर सी बोल रहा है ऐसा कोई आदेश नहीं आया पास लिखित। डी ओ ऑफिस गए, डी ओ ऑफिस वाले बोल रहे हैं कोई लिखित आदेश नहीं आया। उनकी मनमानी टोटल चल रही है।
आप क्या चाहते हैं?
मैं हम लोग चाहते हैं कि हम लोग को न्याय मिले, हम लोग का बच्चा उसी स्कूल में पढ़े और लगा जो पढ़ रहा है क्रम बाई क्रम पढ़ता चला जाए।
कलेक्टर साहब ने क्या कहा मैडम के पास आए?
कलेक्टर मैडम मिली नहीं है, अब हम लोग जा रहे हैं माननीय अपर कलेक्टर जी से मिलेंगे, उनको देंगे हम लोग सब अभिभावक जन।
ठीक, आपका नाम बताओ।
मेरा नाम अतुल दुबे।
जबलपुर में पैंतालीस वर्षीय किसान ने कर्ज माफी ना होने से परेशान होकर जहर पी लिया, जिसके बाद किसान को इलाज के लिए गंभीर हालत में निजी अस्पताल में ले जाया गया, जहां डॉक्टरों की निगरानी में उसका उपचार चल रहा है। वहीं किसान की हालत अब खतरे से बाहर बताई जा रही है।
नाम क्या है और क्यों जहर खा लिया इनने?
कर्ज वहाँ
क्या
कर्ज है तो दो दो लाख दो लाख
कितना कर्ज लिया था? तो क्या कर्ज नहीं चुका पा रहे थे?
नहीं,
तो कब पता चला आपको?
हमको रविवार को पता चला।
कहाँ गए थे ये?
खेती देखने तो वहाँ देखे तो चना ओले गिर गए, इसी वजह से खा लिए।
फिर? हम्म
तो कर्ज भी है, कर्ज का में चुकाएंगे
कितना कर्ज लिया था?
दो लाख रुपए।
तो चुका नहीं पा रहे थे।
नहीं, फसल पूरी नष्ट हुई, काय में चुकाएंगे? इसी से घर चलाते, इसी से कर्ज चुकाते।
और कर्ज माफ नहीं हुआ सरकार की तरफ से?
नहीं।
मध्य प्रदेश के उज्जैन से अगली खबर है, जहां होली के त्योहार और आगामी लोकसभा चुनाव को देखते हुए पुलिस ने फ्लैग मार्च किया। वहीं सी I S F के जवानों के साथ शहर में चेकिंग भी की। यूपी के बुलंदशहर में आवारा गोवंश और गन्ने का बकाया भुगतान नहीं होने से खफा गन्ना किसानों ने सरकार के खिलाफ जोरदार हल्ला बोला। गुस्साए किसानों ने काला आम चौराहे पर गन्ने की होली जलाई और सरकार के खिलाफ नारेबाजी भी की।
झंडे में ईख के झंडे में आग लगाई गई है, पूरा क्या मांग है और सरकार से आप क्या मांग करना चाहते हैं?
हमारा आज हमने हमारा त्योहार है, पवित्र त्योहार है होली का त्योहार।
आज किसान इतना दुखी है कि उसने आज अपने पवित्र त्योहार पे जहां लोग कूड़ा करकट जलाने का काम करते हैं, आज उसने अपनी फसल को आग लगाई है। गन्ने की हमने होली जलाई है, हमारा भुगतान नहीं हुआ है। हमारे खेतों में आवारा पशु जो है नुकसान कर रहे हैं। तो हमारा कहना ये है कि हमारी इन दोनों मांगों को पूरा किया जाए। आज हमारी बिल्कुल बेरंग होली है, क्योंकि पुलवामा में आपने देखा किसानों के बेटे शहीद हो गए, उनके विरोध में हम बिल्कुल बेरंग होली का जो घोषणा करते हैं। किसान यूनियन बेरंग होली मनाएगी, काले कपड़े पहन के हम लोग होली मनाएंगे।
चुनाव भी सामने है, चुनाव का क्या बहिष्कार करेंगे?
चुनाव का बहिष्कार हम नहीं करेंगे। चुनाव राष्ट्रीय पर्व है, सबसे हमारी अपील है कि चुनाव में तो और बल्कि बढ़ चढ़ के हिस्सा ले, लेकिन अच्छे आदमी को वोट दे जो किसान और मजदूर की बात करे, ऐसे फिरका परस्तों को ना दे जो किसान मजदूर और धर्म संप्रदाय को बांटने का काम जो लोग करते हैं उनका जो है बहिष्कार सही समझें आप।
तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए C M N. तब तक के लिए नमस्कार।